जिले में फैले शराब माफियाओं के मकड़जाल के गिरफ्त में अब स्कूली बच्चे भी आने लगे हैं। आलम ये है, शाला में अध्ययनरत 5 बच्चे स्कूल में नशे की हालत में पहुंच गए, जिसमें से दो कक्षा में बेहोश हो गए, जिसकी सूचना शिक्षकों ने परिजनों को दी। घटना से आक्रोशित परिजन पूरे गांव के साथ मिलकर शराब माफियाओं के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। स्कूल को जहां लोग शिक्षा का मंदिर कहते हैं, वहीं कुछ असामाजिक तत्वों ने उन्हें दारू का आडा बना रखा है। देर शाम होते ही पूरा स्कूल में खाने में तब्दील हो जाता है, जिससे पूरे स्कूल में गंदगी भरी गंध आती है। पूरे मामले की शिकायत स्कूल के शिक्षकों ने सरपंच से लेकर थाना प्रभारी से भी की, लेकिन पुलिस मौके पर तो जाती है, लेकिन बिना कार्यवाही के लौट जाती है। वही स्कूली छात्राओं की माने तो बगल में शराब बिकने से आने जाने में डर लगता है। पूरे स्कूल में गंदगी बनी रहती है और कुछ लोग स्कूल बंद होते ही परिसर में आकर शराब पीते हैं। अब तो स्कूली छात्र भी शराब पीने लगे हैं। कल पांच छात्र शराब के नशे में स्कूल पहुंचे थे, जिसमें से दो बेहोश भी हुए थे। माधवनगर थाना के झिझरी चौकी अंतर्गत आने वाले माध्यमिक शाला पाडुआ से महज चंद कदमों की दूरी पर देशी शराब बनाकर बेचने का काम नगरिया समाज के लोग पिछले चार वर्षों से करते आ रहे हैं, जिसके विरोध में बच्चे, बूढ़े, औरतें समेत पूरा गांव एकत्रित होकर शराब माफियाओं पर हमला बोल दिया। वहीं ग्रामीणों को अपनी ओर आता देख मौके पर मौजूद दर्जन भर शराब माफिया भाग निकले, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं कैसे आरोपी एक एक करके अपना ठिकाना छोड़ भाग रहे हैं। वहीं ग्रामीणों ने दो महिलाओं को उनके बच्चों के साथ पकड़ लिया तो उन्होंने इस काम को बंद करने का आश्वासन भी दिया। ठिकाने के आसपास तलाश करने पर ग्रामीणों को लगभग साढ़े सत्रह लीटर देशी शराब मिली, जिसे उन्होंने तालाब में बहाकर नष्ट कर दिया। वहीं पुलिस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि पुलिस हर माह आकर पैसा ले जाती है, इसलिए ये लोग पिछले चार साल से बिना भय के देशी शराब बनाकर बेचते हैं, जिससे पूरे गांव का माहौल बिगड़ चुका है। वहीं ग्रामीणों ने अपील भी की इन शराब बेचने वालों को गांव से बाहर किया जाए। कटनी संवाददाता हीरा विश्वकर्मा।
पाँच पाँच छः बच्चे पिए थे।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम कृष्ण कुमार पटेल।
मैं
आ, आप लोग आज यहाँ पास क्या?
हम इसलिए आए, मैं इसी बगल के गांव का हूँ, देवरी टोला का। मेरा नाम प्रभुदयाल विश्वकर्मा है और यहाँ पर अन्य दिनों से अनेक वर्षों से मैं देख रहा हूँ कि यहाँ शराब का अवैध कार्य किया जा रहा है और सरकार के भी तरफ से, पुलिस प्रशासन की तरफ से भी यहाँ पर शराब का अवैध कारोबार कराया जा रहा है। अब पूर्ण संरक्षण ए, पुलिस का है। अब पुलिस ही ये सब पूरा ए, इनको सहयोग दे रही हैं। इसके अलावा यदि छोटे छोटे बच्चे, मैं एक दिन गया था स्कूल, यहीं हाई स्कूल है, प्राथमिक शाला है, प्राथमिक शाला पढ़ुआ गया था, तो वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों से मैंने पूछा तो क्या तो वो छोटे छोटे बच्चे जब साहब यदि शराब का सेवन करने लगेंगे तो बताइए भविष्य कैसे बनेगा।
अभी कुछ दिन पहले स्कूल के बच्चे
कुछ दिन पहले मैंने गया था, वहाँ पर मैडमों से भी मेरी बात हुई, वहाँ पर उनने बोला कि सर यहाँ से इनको हटा दिया जाएगा और यदि इनको कच्ची दारू वालियों को हटा दिया जाएगा तो देसी शराब, अंग्रेजी शराब यहाँ परोसी जा रही है शासन की तरफ से डाबर कंपनी के बगल में राजलक्ष्मी में, क्या उसको शासन प्रशासन बंद नहीं करवाएगी? मुँह मूंद लगे कलेक्टर साहब, क्या करें?
यहाँ पर
क्या ये आम जनता ये एक पागल है क्या? बताइए। मैं खुद, मेरा नाम प्रभुदयाल विश्वकर्मा।
आया दारू पकड़ लिए और यहाँ से हटाने चाहने हैं अपन को दारू यहाँ से हट चार साल हो
कितने सालों से इधर दारू? तो आप लोगों ने पुलिस वगैरह को शिकायत नहीं की?
गए। अब हम पुलिस वाले से आते हैं, हम दूर से देखते हैं, पुलिस वाले आते हैं हफ़्ता बंधा है यहाँ किस्तें बंधा है। जब तुम आते हैं कुछ कार्रवाई नहीं करते।
कौन सा ए, कौन सा थाना लगता है कौन सी चौकी?
झिंझरी लगती है
क्या नाम है आपका?
खिलौना वाले।
कौन सा गाँव है ये?
पड़ुआ।
ये शासकीय माध्यमिक शाला पड़ुआ का परिसर है और यहाँ पर विद्यालय परिसर के पीछे खेतों पर कुछ अज्ञात तत्वों द्वारा शराब विक्रय किया जाता है, जिससे और विद्यालय के अवकाश होने के उपरांत शराबी तत्वों का परिसर में जमावड़ा रहता है। लौटने पर पर्याप्त गंदगी का आलम रहता है और उसको हटाने के लिए एक दो बार ग्राम पंचायत और पुलिस प्रशासन ने भी उन और ग्रामीण जनों ने विरोध कर उनके जो स्थान है जहाँ पर वो शराब बेचते हैं और निवास बनाए हुए हैं, पूरे को उजाड़ कर तहस नहस कर दिया था। इसके बाद भी पुनः वह तत्व आ गए हैं और फिर से वही गतिविधियाँ चालू हो गई हैं। इसके लिए प्रशासन से आग्रह है कि वहाँ जाँच करा करके विद्यालय के माहौल को भयमुक्त कराया जाए।
बताया जा रहा आपके स्कूल हाँ, स्कूल में भी बच्चे बच्चे भी
कुछ बच्चे भी शराब पी पीने लगे हैं किन्हीं तत्वों के सहयोग से। बाकी ये जानकारी मिली है, विद्यालय में पीकर कभी नहीं आए हैं। पर
यहाँ बगल में बिकने कारण ऐसा।
हाँ विद्य माने बगल में विक्रय शराब का विक्रय होने के कारण गाँव में भी माहौल अच्छा नहीं रहता है, विद्यालय माहौल भी विद्यालय एकांत में है, इसलिए असुरक्षा की भावना बच्चों में रहती है और इसको हटाया जाए।
क्या नाम है आपका?
बाल मुकुंद त्रिपाठी, प्राथमिक शिक्षक पड़ुआ।